नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं kt gyan, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर लक्ष्मण सिंह। सबसे पहले चैत्र नवरात्रि की बहुत बहुत आप लोगों को शुभकामनाएं। आज का वीडियो बहुत ही खास है और आगे आने वाला मेरा एक और वीडियो बहुत ही खास होगा उन लोगों के लिए जो लोग कोई sadhna करना चाहते हैं। देखिए, नवरात्रि में इस समय बहुत सारे अच्छे संयोग बन रहे हैं। इस समय में जो इंसान, कोई भी एक ऐसा साधक जो जप तप तंत्र मंत्र कुछ करता है तो पूरे चांसेस है सफल हो जाए, क्योंकि शुक्ल पक्ष भी स्टार्ट हो चुका है। और शुक्ल पक्ष में और नवरात्रि के संयोग में अगर आप कोई ऐसा जप तप करते हैं, sadhna करते हैं, तो हंड्रेड परसेंट सफल हो जाती है। लेकिन कोई भी ऐसी sadhna यूं ही नहीं की जाती है। तो हमारे दो वीडियो जो हैं वो इसी से रिलेटेड हैं कि आपको क्या-क्या ध्यान में रखना है। तो बिना कोई समय गवाए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूं। देखिए, सबसे पहले तो आपको समझना होगा पूजा और sadhna में बहुत अंतर होता है। पूजा वो होती है जिसमें हम अपने भगवान के प्रति प्यार दिखाते हैं और नॉर्मल पूजा करते हैं, रोज के दिनों में करते हैं। लेकिन sadhna वो होती है जो एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए की जाती है, जैसे इकतालीस दिन, चालीस दिन, पैंतालीस दिन, अस्सी दिन, सौ दिन। उन दिनों में आपको अपनी विश रखनी होती है और उस विश के लिए हम उस भगवान को अपने मंत्रों को समर्पित करते हैं, एक अनुष्ठान करते हैं, पूरा विधि विधान से होता है। तो ये मेरा वीडियो उन लोगों के लिए है जो ऐसी ही कोई sadhna करना चाहते हैं। अब चाहे वो गायत्री मंत्र हो, चाहे वो क्लीम कृष्णाय हो, या दुर्गा से रिलेटेड हो, या तंत्र मंत्र हो, कुछ भी, कोई भी sadhna. तो ऐसी sadhna के लिए और क्लीम मंत्र के लिए अगर कोई करना चाहता है इस sadhna को, तो कल का दिन सबसे सर्वश्रेष्ठ है। कल के लिए वो समय बहुत ही शुभ है। बुधवार के दिन रात्रि में साढ़े दस बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक का समय बहुत शुभ है। उस दिन से अपना आप ये अनुष्ठान चालू कर लीजिए और अगले दिन से फिर किसी भी समय करिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उस दिन उस मुहूर्त से कर लीजिए। जब भी हम कोई जब sadhna करते हैं उसके बाद दशांश हवन का होना बहुत जरूरी होता है। ये क्यों जरूरी होता है? सबसे पहले आपको जानना होता है कि हम अग्नि में जब आहुति देते हैं तो स्वाहा क्यों बोलते हैं? ओम अग्नि स्वाहा, ओम स्वाहा, क्यों क्यों क्या है ये स्वाहा? देखिए, जो राजा दक्ष थे, प्रजापति दक्ष, उनकी पत्नी का नाम था प्रसूति। राजा दक्ष और प्रसूति की सोलह पुत्री थी। उन सोलह पुत्री में स्वाहा का विवाह अग्निदेव के साथ हुआ, स्वधा का विवाह पितृ के साथ हुआ, सती का विवाह शिव भगवान के साथ हुआ और बाकी बची जो तेरह पुत्रियां थी उनका विवाह धर्म के साथ हुआ।
भगवान श्री कृष्ण ने स्वाहा को ये वरदान दिया उसकी भक्ति से खुश होके कि बिना आपके स्वाहा बोले कोई भी मंत्र और कोई भी अनुष्ठान पूर्ण नहीं होगा। इसीलिए जब हम कोई अनुष्ठान करते हैं उसके बाद हवन कुंड में आहुति देते हैं और स्वाहा बोलते हैं। मैं अपने मंत्रों को अग्निदेव को और स्वाहा को समर्पित करता हूँ, यानी स्वाहा का वो भोजन है। इसीलिए हम अग्नि में उन भोजन की सामग्री को यानी उस हवन की सामग्री को डालते हैं, उनको अपने भोजन को अर्पित करते हैं। ये बात आपकी समझ में आ गई? ठीक है। अगला टॉपिक जो निकल के आता है वो है, क्या हवन करना जरूरी है? जी हाँ, हवन करना जरूरी है। कर्म ऐसे हो सकते हैं कि अगर आप हवन नहीं कर पाते हैं तो आपको हवन से रिलेटेड कुछ ना कुछ तो देना होगा, जैसे भोजन, अग्नि का तो भोजन है ना, तो आप उसको तो कुछ चाहिए, नहीं तो पूरे नहीं होगा, बिल्कुल गुरु दक्षिणा जैसी है। तो आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि जैसे सपोज that आपकी आज की हर दिन में आपने डिवाइड किया 1,25,000, एक दिन में आपकी 20 माला होती है, 22 माला होती है, तो उसका दसवां स्थान, दसवां जो भाग है, यानी जैसे 20 माला होती है तो 2 माला, हर दिन 2 माला पकड़ के चलिए आप, यानी 20 करते हैं तो 22 माला करिए। तो ऐसा करके आपको हवन की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप हवन करना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हवन को आप एक साल के अंदर में कभी भी कर सकते हैं, अपना अनुष्ठान पूरा होने के बाद 1 से 6 महीने के अंदर में आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये भी एक तरीका है। लेकिन यहाँ पे याद रखने वाली बात यह है कि अगर आप हवन नहीं करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा जितने भी आपने मंत्र किए हैं उसके करने के बाद आपको उतने, उसका 10 डिवाइडेड बाई 10 जितने मंत्र, जैसे 1,25,000 है तो 12,500 आपको मंत्र करने होंगे। तो अगर एक बार में नहीं कर पाते हैं तो पर डे से, यानी प्रथम दिन से ही इसको लेके चलिए, तो ये बेटर रहेगा। अच्छा, अगर हवन आप नहीं कर रहे हैं, मंत्रों का तो कर दिया, एक चीज ध्यान देने वाली बात है कि आपको ब्राह्मण को भोजन या कन्याओं को भोजन कराना अति आवश्यक है। ये करना ही है आपको, क्योंकि ये दान में आता है, इससे पुण्य लगता है, ये जरूर करना है आपको। ये तो एक अल्टरनेटिव है उसका, है ना। वैसे तो सभी विधि विधान है, करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन अब इंसान नहीं कर पाता है, समय नहीं है, या उसके घर में ऐसा प्राइवेट घर में रहता है, किसी अपने रेंटेड घर में रहता है, तो वहाँ अग्नि जलाता है, ठीक है, मालिक दिक्कत करते हैं प्राइवेट आपके रेंटेड घरों में कि ऐसा अग्नि नहीं जलाइए, इसका धुआं होता है या पसंद नहीं आता है, तो आप इससे अपने आप को एक तरीके से बचा सकते हैं, लेकिन ये कोई हल नहीं है, ठीक है, हल नहीं है, लेकिन फिर भी फ़ायदा होगा आपको। लेकिन याद रहे कि कन्याओं को या ब्राह्मण को भोजन जरूर कराएं, कम से कम 11 ब्राह्मण और कम से कम 9 कन्याओं को भोजन कराइए आप, ये आपको करना ही करना है बिना कहे। अगर आपको ये समझ में नहीं आता है कि हवन की जप संख्या को कैसे गिने, यानी हवन में आहुति कैसे दें, तो दो ऐसी खाली कटोरी ले लीजिए और उसमें कुछ दाने डाल दीजिए। किसी भी चीज़ के दाने हो सकते हैं, सूरजमुखी के दाने हो सकते हैं, खेलने बच्चे जो खेलते हैं कंचे हो सकते हैं, कोई ऐसे दाने जिससे आप पता लगा सकते हो, छर्रे हो सकते हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ें जिससे काउंट कर सके। मनके हो सकते हैं किसी चीज़ के, मोती हो सकते हैं। एक कटोरी में भर लीजिए 108, उसके बाद एक बार आपको आहुति देना है और एक दाना उठा के उस कटोरी में डाल देना है। ऐसे करके आपको 108 आहुतियाँ दे देनी है। वैसे आहुतियाँ तो उसका फिर वही बात आ गई, आहुतियाँ तो ज़्यादा होती है, लेकिन 108 तो आपको देनी है। यानी यहाँ पे आपको आहुतियाँ 108 देनी है। अगर आप चाहें तो इससे बच सकते हैं और नहीं तो आप मंत्र कर सकते हैं। अगली जो चीज़ निकल के आती है, अगर आप पूजा करते हैं तो आप पूजा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पूजा की कोई विधि विधान नहीं होती है। किसी भी जगह, किसी भी समय, किसी भी वार, किसी भी जगह पे, कहीं भी, कैसे भी कपड़ों में बैठ के आप कर सकते हैं पूजा। मतलब श्री कृष्ण ने कहा है गीता में कि इसका कोई विधि विधान नहीं होता है, लेकिन जब आप sadhna करते हैं तो इसका हंड्रेड परसेंट विधि विधान होता है, क्योंकि यहाँ पे आप भक्ति नहीं, कुछ पाने के लिए कर रहे हैं और कुछ पाने के लिए आपको अपना समर्पण करना पड़ता है, भगवान के प्रति निष्ठा दिखानी पड़ती है आपको, तभी भगवान खुश होते हैं। पूजा में जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है, कहीं भी करिए आप। लेकिन इस sadhna के लिए आपका एक गुरु होना अनिवार्य है। और हमेशा ध्यान रखिए दो चीजें, एक तो आप किसी गुरु के दिए हुए मंत्र को ही करिए, यूं ही किसी भी गूगल से और किसी के वीडियो को देख के कोई भी मंत्र मत चालू करिए। जो भी आपका अपना गुरु है, कोई भी हो सकता है, उससे पूछिए कि मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है, मैं कौन सा मंत्र करूं। जब वो आपको आपकी कुंडली देख के या आपकी चिंताओं को देखते हुए, समझते हुए जो मंत्र आपको देता है, वो मंत्र अगर आप करते हैं तो आपका काम जो है बहुत आसानी से बन जाता है। क्योंकि जो हमारा पांचवा घर होता है, वो पांचवा घर होता है आपके धर्म कर्म का, आपकी कर्म का, आपकी education का, आपके पुत्र का और गुरु का स्थान होता है। वो जुपिटर उसका कारक ग्रह होता है, लेकिन पांचवें घर का वैसे तो सूर्य होता है, लेकिन जुपिटर उस घर का कारक होता है, क्योंकि धर्म कर्म जहाँ पे आ जाता है वो जुपिटर से रिलेटेड होता है, गुरु से रिलेटेड होता है, यानी देवराज गुरु से रिलेटेड होता है। और उस घर का सूर्य भी कारक है और दोनों ही गुरु हैं। सूर्य ने ही शिक्षा दी थी, hanuman जी के भी जो गुरु थे वो सूर्य थे। तो सूर्य और गुरु दोनों ही देवगुरु हैं, तो उस पांचवें स्थान के कारक हैं। तो आपको गुरु से हमेशा मंत्र लेना चाहिए कि मैं कौन सा मंत्र करूं। अगर वो आपको आदेश दे देता है कि ये मंत्र कर लीजिए तो आप कर सकते हैं, बेधड़क कर सकते हैं, क्योंकि वो मंत्र सिद्ध हो जाएगा फिर आपका। अच्छा, अपने sadhna के दौरान कभी भी अपने जो होने वाले अनुभव हैं, अपनी पत्नी को, अपने पति को, किसी को भी चाहे कितना भी सगा हो, नहीं बताने चाहिए। हमेशा अपने गुरु को बताएं कि ऐसी मुझे प्रॉब्लम हो रही है या ऐसा हो रही है। और हो सके तो जैसे आप मुझसे पूछते हैं तो मुझसे इंस्टाग्राम में पूछिए, यूट्यूब में कमेंट्स मत करिए। अगर आप sadhna करें, देखिए कमेंट्स की मतलब यहाँ पे ये है कि जो नॉर्मल पूजा करते हैं वो तो पूछ सकते हैं कोई क्वेश्चन। अगर आप sadhna कर रहे हैं तो आप इंस्टाग्राम पे मुझसे comment पूछिए कि मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है, ये हो रहा है, या ये मैं ये अनुभव कर रहा हूँ, क्या करना चाहिए, मैं क्या करूँ, या कैसा है क्या है। इससे क्या होगा, लोगों की नज़र नहीं जाएगी उस comment पे। अगर आप नॉर्मल करते हैं comment तो आप करिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, जब भी आपके कमेंट्स को कोई पढ़ता है या कोई पूजा में, अनुष्ठान में होने वाली अनुभूति आपको होती है और किसी को आप बताते हैं तो वो sadhna विफल हो जाती है, उसके असफल होने के पूरे चांस होते हैं और sadhna आपकी बेकार चली जाती है। क्योंकि अनुभव जब तब होते हैं जब आपकी सिद्धियां आपको धीरे धीरे मिलने लगती हैं, तो अपने अनुभव को बताया नहीं जाता है। देखिए, जैसे जो लोग इंद्रजाल करते हैं या वशीकरण करते हैं, वो अपने कुछ पैसे के कमाने के लिए करते हैं, लेकिन अपनी विद्या को बताते नहीं हैं। किस हमने जिन्न को साथ रखा है, किस भगवान को साथ रखा है, किस गण को साथ रखा है, तो विद्याएं जो होती हैं वो बताई नहीं जाती हैं। तो ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है। पहला तो गुरु के द्वारा दिया हुआ मंत्र करिए और किसी को मत बताइए, कोई भी कितना भी सगा हो, बगैर गुरु के। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो उन साधक के लिए जो किसी भी sadhna को अब स्टार्ट करना चाहते हैं। तो बुधवार उसके लिए बिल्कुल उपयुक्त दिन है। बिना सोचे समझे रात्रि के साढ़े दस से लेकर साढ़े ग्यारह बजे से कोई भी sadhna आप कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तरीका मैंने बता दिया है। अगर आप नहीं कर पाते हैं तो आप उसका दस गुना मंत्र पढ़ सकते हैं और अगर हवन देते हैं तो भी कर सकते हैं, एक सौ आठ बार ही देंगे तो भी चलेगा। लेकिन यहाँ पे अर्पण तर्पण मार्जन की इतनी ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हवन से भी आपका काम चल जाएगा। और अगर हवन नहीं होता है तो मंत्र कर लीजिए, लेकिन ब्राह्मण और कन्याओं को भोजन जरूर कराइए। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। स्टे ट्यून रहिए, मैं अगला वीडियो भी इससे बहुत इंपॉर्टेंट लेके आऊँगा। ये दो वीडियो उन साधकों के लिए होंगे जो कोई ऐसा करना चाहते हैं। माता रानी आपकी sadhna को सफल करे और सारी खुशियां आपकी झोली में भर दे जो आप चाहते हैं। मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। जय माता दी, हरिओम, नमो नारायण श्री राम।